बीजेपी की हार देखते ही अमित शाह ने दौरा किया रद्द। अपनी जगह शाह ने स्मृति ईरानी को भेजा राजस्थान। भाजपा की ऐसी फजीहत देख राहुल गांधी ने लिए फुल मजे। दोस्तों, राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग में 10 दिन से भी कम का समय बचा है और ऐसे में सभी दलों की सक्रियता काफी ज्यादा बढ़ गई है। बीजेपी और कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं ने राजस्थान के रण में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। वहीं गुरुवार को छह बड़े नेताओं की 16 चुनावी जनसभाएं हुई, क्योंकि राजस्थान में तेजी से चुनावी समीकरण भी बदल रहे हैं। एक बार फिर से जनता का झुकाव कांग्रेस की तरफ नजर आ रहा है। कांग्रेस के हर नेता की रैली में जन सैलाब उमड़ रहा है, तो वहीं दूसरी ओर भाजपा के चाणक्य कहे जाने वाले केंद्रीय मंत्री अमित शाह को भीड़ कम आने की वजह से अपना दौरा ही रद्द करना पड़ा है। राजस्थान के भाजपा प्रत्याशी विजय बंसल के पक्ष में गुरुवार को आम सभा करने आ रहे केंद्रीय मंत्री अमित शाह का कार्यक्रम सभा से कुछ घंटे पहले ही निरस्त हो गया है। अमित शाह की जनसभा के रद्द होने की सूचना से चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया। कहा जा रहा है कि खाली कुर्सियों को देखते हुए अमित शाह को अपना दौरा रद्द करना पड़ा और उनकी जगह केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को आम सभा करने के लिए भेजा गया और उन्होंने सभा को संबोधित किया। तो वही दोस्तों, आपको बता दें कि ऐन वक्त पर दौरा रद्द करने के कई मायने भी निकाले जा रहे हैं। राजनीतिक गलियारों में चर्चा और कयास लगाए जा रहे हैं कि रैली में भीड़ न आने की वजह से केंद्रीय गृह मंत्री को अपना दौरा निरस्त करना पड़ा। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसा पहला मौका नहीं है जब अमित शाह को अपना दौरा रद्द करना पड़ा हो। इससे पहले भी वो छत्तीसगढ़ का दौरा रद्द कर चुके हैं। वहीं इसको देखते हुए कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने भी एक ट्वीट किया और लिखा है कि मई के पहले सप्ताह में अमित शाह ने हार आती देखते हुए अपना कर्नाटक चुनाव प्रचार रद्द कर दिया था। उस वक्त अपनी जगह मोदी जी को कर्नाटक में झोंक दिया था। आज फिर उन्होंने समझदारी दिखाते हुए राजस्थान का अपना दौरा रद्द किया। आज अपनी जगह स्मृति ईरानी जी को राजस्थान में झोंक दिया। तो दोस्तों, जहां एक तरफ राजस्थान में अमित शाह का दौरा रद्द हो गया है, तो दूसरी ओर राजस्थान में 16 चुनावी जनसभाएं होने के बावजूद राहुल गांधी की रैली में जनसैलाब उमड़ पड़ा। दोस्तों, आप इस वीडियो को देखिए, ये वीडियो कांग्रेस ने शेयर किया है। राहुल गांधी की रैली में इतनी भीड़ नजर आ रही है कि पैर रखने तक की जगह नहीं है। दूर दूर तक लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। एक जनसैलाब उमड़ा हुआ है। कल ही राहुल गांधी का ये दौरा हुआ जब अमित शाह का दौरा कैंसिल हुआ और यहां पर उन्होंने कई जनसभाओं को संबोधित किया और मोदी सरकार को जमकर घेरा है। आप भी ये वीडियो देखिए।
अब narendra modi करते क्या हैं?
बारह हजार करोड़ रुपए के हवाई जहाज में, बारह हजार करोड़ रुपए के हवाई जहाज में, बारह करोड़ रुपए की गाड़ी में घूमते हैं। आपने पिछले दस साल में narendra modi को किसी किसान के साथ देखा है? किसी मजदूर के साथ देखा है? किसी छोटे दुकानदार का हाथ पकड़ते हुए देखा है? नहीं देखेंगे भाई और बहनों। वो आपको हवाई जहाज में अमेरिका जाते हुए देखेंगे, उधर अमेरिका के राष्ट्रपति से गले मिलते हुए देखेंगे, राइट? अदानी के, अदानी जी के साथ फोटो में ऐसे दिखेंगे जैसे दो मित्र एक साथ खड़े होते हैं, मगर गरीब किसान के साथ, मजदूर के साथ, बेरोजगार युवा के साथ नहीं दिखेंगे। narendra modi जी किसानों को, मजदूरों को, बेरोजगार युवाओं को मूर्ख समझते हैं। ये देखिए कितना जोश है, देखिए, अब देखिए, इतने जोश से अगर हमने हिंदुस्तान के युवाओं को काम में लगा दिया तो मेड इन चाइना इस दुनिया में दिखेगा ही नहीं, मेड इन इंडिया दिखाई देगा।
तो दोस्तों, एक और जहाँ राहुल गांधी लगातार जनसभाएं कर रहे हैं, कांग्रेस के तमाम नेता जनसभाएं कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर भाजपा नेताओं की रैलियां रद्द हुई जा रही है। शायद ये हार की ही आहट है। फिलहाल आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और आपके अपने चैनल kabeer news को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।